हिंदी सिनेमा में अपने अभिनय से पर्दे पर अमिट छाप छोड़ने वाली खूबसूरत और दिग्गज अदाकारा माला सिन्हा किसी पहचान के मोहताज नहीं है। उनका नाम लेते ही उनके जीवन और फ़िल्मों में उनकी अदाकारी की झलकियाँ आँखों के सामने आने लगती है। हम आपको उस समय के टॉप अभिनेत्रियों में से एक माला सिन्हा के जीवन के बारे में बताने जा रहे हैं। चलिए जानते हैं कैसे माला सिन्हा ने चकाचौंध भरी दुनिया में यह मुकाम हासिल किया। किसी जमाने में खूबसूरती की मिसाल मानी जाने वाली अदाकारा माला सिन्हा का जन्म 11 नवंबर 1936 को कोलकाता में हुआ था। उनके पिता बंगाली और मां नेपाली थी। माला सिन्हा का असली नाम एल्डा सिन्हा है, जो बहुत ही कम लोगों को पता होगा। माला सिन्हा जब स्कूल जाती थी तो उनके दोस्त उन्हें डालडा कहकर पुकारते थे। वहीं माला के माता पिता उन्हें बेबी कहते थे, इसलिए कई दोस्त उन्हें डालडा सिन्हा तो कई बेबी सिन्हा कहने लगे। फ़िल्मों में अपनी एंट्री से पहले माला सिन्हा ने बतौर सिंगर रेडियो में काम किया था। एक्टिंग का हुनर देख फ़िल्म डायरेक्टर ने दिया था एक्टिंग करने का सुझाव। डांस और गाने में माहिर होने के साथ साथ माला स्कूलों के नाटकों में भी पार्टिसिपेट किया करती थीं। एक दिन उनके स्कूल में एक फ़ंक्शन था जिसमें एक फ़ेमस फ़िल्म डायरेक्टर आए थे। इस फ़ंक्शन में माला सिन्हा ने एक नाटक में भाग लिया था। जैसे ही नाटक शुरू हुआ और डायरेक्टर ने माला सिन्हा की एक्टिंग को देखा, वो उनके अभिनय के कायल हो गए। फ़ंक्शन खत्म होने के तुरंत बाद ही डायरेक्टर माला सिन्हा के घर चले गए। वहाँ पर उन्होंने माला के पिताजी से कहा कि आपकी बेटी में एक्टिंग का बेहतरीन हुनर है और वो एक काबिल एक्ट्रेस बन सकती हैं, इसलिए उसे फ़िल्मों में काम करने का मौका दीजिए। डायरेक्टर की बातों से माला के पिताजी भी सहमत हुए और इसी के बाद माला ने बतौर बाल कलाकार काम करना शुरू किया। गीता बाली की गुजारिश पर मिला था बॉलीवुड में फिल्मी ब्रेक। माला सिन्हा ने एक्टिंग करियर की शुरुआत बतौर बाल कलाकार एक बंगाली फ़िल्म जय वैष्णो देवी से की थी। उन्नीस सौ बावन में फ़िल्म रोशन आरा रिलीज़ हुई थी, जिससे माला सिन्हा ने अपना सिनेमैटिक डेब्यू किया था। इसके बाद वो कई सारी बंगाली फ़िल्मों में नजर आईं। इसी दौरान माला एक फ़िल्म की शूटिंग के लिए मुंबई आई थी। यहाँ पर उनकी मुलाकात गीता बाली से हुई। माला की पर्सनैलिटी से गीता बहुत इम्प्रेस हुई और उन्होंने डायरेक्टर केदार शर्मा से गुजारिश की कि वो माला को बॉलीवुड में फिल्मी ब्रेक दें। गीता की गुजारिश के बाद केदार शर्मा ने माला को अपनी फ़िल्म रंगीन रातें में बतौर हीरोइन कास्ट किया। इसके बाद उन्होंने बहुत सारी फ़िल्में की, लेकिन उन फ़िल्मों में उन्हें कोई खास पहचान नहीं मिली। आखिरकार इंतज़ार खत्म हुआ और उन्नीस सौ सत्तावन में रिलीज़ हुई फ़िल्म प्यासा। ये फ़िल्म माला सिन्हा की करियर की बड़ी हिट साबित हुई और यहीं से उनका करियर संवरने लगा। इस फ़िल्म में वो गुरुदत्त के साथ नजर आई थी। माला से पहले ये फ़िल्म मधुबाला को ऑफ़र की गई थी, लेकिन उन्होंने मना कर दिया था, जिसके बाद फ़िल्म के लिए माला को अप्रोच किया गया। फ़िल्मों के लिए दी थी अपनी सिंगिंग करियर की कुर्बानी। बचपन से ही माला का झुकाव एक्टिंग से ज़्यादा म्यूज़िक की तरफ़ था। उन्होंने फ़िल्मों के अलावा ऑल इंडिया रेडियो में बतौर सिंगर भी काम किया था।
लेकिन फ़िल्मों की खातिर उनको अपनी सिंगिंग और एक्टिंग में से एक चुनाव करना पड़ा था। आखिरकार फ़िल्मों के लिए उन्होंने अपने सिंगिंग सफ़र पर विराम लगा दिया। पूरे फिल्मी करियर में सिर्फ़ एक ही नेपाली फ़िल्म की। इधर जब माला सिन्हा बॉलीवुड में सफलता की सीढ़ी चढ़ने लगी थी तो दूसरी तरफ़ उन्हें नेपाली फ़िल्म इंडस्ट्री से भी फ़िल्मों के ऑफ़र आने लगे थे। इसके बाद उन्होंने उन्नीस में नेपाल का रुख किया और नेपाली फ़िल्म माटी घर में नज़र आई। ये माला की करियर की एकमात्र नेपाली फ़िल्म रही। इस फ़िल्म के हीरो एस्टेट कंपनी के मालिक चिदम्बर प्रसाद लोहानी थे। प्यासा के बाद उन्होंने धूल का फूल, फिर सुबह होगी, हरियाली और रास्ता, अनपढ़, दिल तेरा दीवाना, गुमराह बहुरानी, जहाँ आरा, हिमालय की गोद में, आँखें, दो कलियाँ और मर्यादा सहित अनेक फ़िल्में दी। बता दें, माला सिन्हा 50, 60 और 70 के दशक की शानदार अभिनेत्रियों में से एक थीं, जिन्होंने करीब चार दशकों तक फ़िल्मों में काम किया। उन्होंने बॉलीवुड के कई बड़े कलाकारों के साथ काम किया और खूब नाम कमाया था। माला सिन्हा ने हिंदी के अलावा बंगला और नेपाली फ़िल्मों में भी काम किया है। वह अपनी प्रतिभा और खूबसूरती दोनों के लिए जानी जाती हैं। उनकी आखिरी फ़िल्म साल उन्नीस सौ चौरानवे में रिलीज़ हुई फ़िल्म जिद थी।